हेलो श्रेंट्स इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही महतवपूर्ण आईटी एप के कोशन को लोग देखने वाले हैं आईटी एप जो कि आपके बिहार बोर्ड एकजाम के लिए बहुत ही इंपोर्टेट साबित हो सकता है इस पार जो एकजाम होने वाला है तो आईए कोशन को देखते हैं कोशन में देखने हैं लिख्या है कि सेक स्क्वाइर ओफ टेन इन्वर्स फाइब तो आप इसको देखकर कि आप यह समझे आपको यादा रहा होगा फर्मूला सेक ओफ सेक इन्वर्स एक्स यह फर्मूला यादा रहा होगा अपको यह तो याद आहीं रहा होगा कि Sik of Sik inverse X होता है 10 of 10 inverse X होता है Sik of 10 inverse X फर्मुला नहीं होता है तो इसका फर्मुला क्या होता है? X ऐसे ही यहाँ पर भी Cowsic of Cowsic inverse X एकोंडू क्या होगा? X हो जाएगा तो इसका मतलब यह कि हम लोग इसको चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कैसे दखिए सिक आप टेन इनवर्स फाइब टेन इनवर्स फाइब और इसका क्या वर्ड स्कुर्ड कर सकते हैं पलस ऐसे यहाँ पर भी कौवसिक आप कौवसिक इनवर्स फाइब और इस पूरे का भी वर्ड स्कुर्ड कर सकते हैं अब यह बताएजे यहाँ पर अभी आप फार्मुला क्या पढ़े सिक आप सिक इनवर्स एक्स तो थोड़ा साब ध्यान देजिए तेन इनवर्स के लिए फार्मुला क्या होता है इसके लिए पार्मुला होता है तो यहाँ बी में कुछ नहीं तो क्या होता है तो प का भेलू 5 बी का भेलू 1 सोचिए इसका भेलू कितना 5 कितना क्या 5 इसका भेलू कितना 1 तो यहाँ पार्मुला क्या होगा तो जानते हैं फार्मुला रूट अंडर P A स्क्वाइर पलस B A स्क्वाइर तो जब इसका स्क्वाइर कीजिगा तो क्या आएगा 25 पलस इसका स्क्वाइर कीजिगा तो क्या आएगा 1 क्या स्क्वाइर 1 तो कितना गया 26 आया रूटनर 26 अब बताइए ऐसे ही यहाँ पसुचिए तो एक तो बात समझ में है एच के विलू कितना गया आपको रही समझी है रूटनर 26 तो यहाँ से क्या हम लिख सकते हैं कि ऐसे कि सेक आप सेक इनवर्स और फरूमने क्या होता है सेक के लिए क्या होता फरूमना है एच बाई बी आपको याद होगा न यानि हो कॉण बाई आधार तो एच कीतना है रूटनर 26 तो यहाँ कर सकते हैं रूटनर 26 डिभाइड बाई वान योगि बी के विलू वन है तो वन को अगर हमाटा भी दे तो भी कोई फर्क पढ़ने माल सब्सक्राइब होता है तो यह से लिख सकते हैं और इस हूड़ा क्या करेंगे स्क्रिएर तो थोड़ा क्ला सेंज कर देते हैं तक असब्रस समझ में आएगा क्या कि हम लोग इसका स्कूरेट ठीक है चलिए अब थोड़ा सा अगार देखिये एसे ही यहाँ पर इसके बाई म मीठेकी हो गात यह कोसिक का स्क्वा और है नो तो थोड़ा से यहां दाएं नखेगा कि यहां पर क्या हो गए यह कोट काषिच का है का थिक है तो चलिए यहां इसका फ्रबुल एब descriptions आ है बिर यह आरे एक भीकहलो कितना है नियोंकि यहां पर हो तो भी कहलो पाइब है P SQR plus V SQR होता है यह से अब बताइए P के विरू कितना है 5 तो 5 के स्क्वार 25 और यह होता है फरूना के इतना है P SQR plus V SQR तो P के स्क्वार कितना है 25 और V SQR के वैलू 1 आगया नहीं से क्योंकि यह उसमें 1 क्या है एक इसमें B है और 1 P है एक है और यह भी ठीक है तो यहां कर देते हैं P और यहां कए कर देते हैं कि हम तो है कि होटए है यहां से हाग्या सीख आप सेख इंवर्स रूट आर ट्वंटेशिकस तो इसको में लिख सकते हैं कितना root under 26 इसका square है ही यहाँ से फिर plus यहाँ से भी ऐसे ही हाएगा cow sec of cow sec में अगर इसको में change करेंगे तो फर्मने क्या होता है h by p h कितना है यहाँ यहाँ पर root under 26 p कितना है 1 तो by में 1 जाएगा तो कोई मतलब नहीं स्क्वार है न तो यहाँ पर फिर आगे क्या है root under 26 का square तो यह भी 26 यह भी 26 add कि जाएगा तो कितना है गा 52 और इस तरीके से जो option आ जाएगा वह option आ जाएगा यह कौन सा तो आप्शन यह ठीक है तो मुझे पूरा भी स्वास है कि आपको यह वीडियो बोट्र समझ में होगा अगो वीडियो शालके वीडियो को लाइक किजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर किजिए चैनल पहली भार है तो चैनल को सब्स्राइब करके मिरें करको से प्रेस करते जीगा जेसे आने लिए वीडियो को लिए नोट्रीपिक्स अपको बित्ता रहका और अगा पढ़ीवस तुदस से से चलते रहका थैंक्यू सो मज फाल वासिंगे इस वीडियो